सियावर रामचंद्र की जय। श्री रामानंद भगवान की जय। श्री राधे राधे। भक्तों, मनुष्य का सहज स्वभाव होता है कि वो अपनी शक्ति, सामर्थ्य, बुद्धि से कोई विशेष परे अर्थात बहुत ऊंची बातों को जब सुनता है या कोई घटना देखता है, तब उसको दैवी शक्ति पर विश्वास होता है। अर्थात अतीन्द्रिय अपराकृत शक्तियों पर विश्वास होता है। ये बात मैं उन लोगों के लिए नहीं कह रहा हूँ जो बहुत ही श्रद्धावान हैं। बहुत श्रद्धावान व्यक्ति को तो कुछ भी देखने को ऐसा न मिले तब भी पूर्ण विश्वास रहता है, लेकिन ऐसे बहुत कम होते हैं। नहीं तो कुछ न कुछ चमत्कार, कुछ अतीन्द्रिय शक्ति, कुछ अपराकृत शक्ति का आभास हो, अनुभव हो, दर्शन हो, तब वो भगवदीय शक्ति को, ईश्वरीय शक्ति को, संत महात्मा की दैवी शक्ति को मानते हैं। इसलिए वो चाहते हैं कि ऐसा कुछ देखने को मिले। ऐसे एक बार कबीरदास जी महाराज जब जगन्नाथपुरी को गए थे तो रथ यात्रा के समय संतों का बृहद सम्मेलन हो ही जाता है। रथ यात्रा के पहले इकट्ठे होते रहते हैं संत लोग। तो एक संत ने विनती की कि महाराज जी, यहाँ भी कुछ चमत्कार आपके द्वारा दर्शन करने को मिले हम लोगों को, तो भक्त महिमा का विस्तार हो, अर्थात संत भक्त की शक्ति को लोग समझेंगे तो अच्छा होगा, सबकी श्रद्धा बढ़ेगी। इधर ये विनती हो ही रही थी और उधर जगन्नाथ जी का दर्शन करके जो संत आए वे बोले, अहो आश्चर्य है, यहाँ तो कबीरदास जी महाराज सत्संग में बैठे हैं और वहाँ से जगन्नाथ जी को चमर कर रहे हैं। महाराज, कई संत जनों ने जा करके और देखा, जिन लोगों ने सुना इस बातों को, इन बातों को, तो वो देखने के लिए चले गए। तो वहाँ जाके देखा कि वहाँ चंवर चला रहे हैं।
जगन्नाथ भगवान को। चंवर कर रहे हैं और फिर आके देखा तो सत्संग में बैठे हुए। तो दोनों स्थानों पर इनका दर्शन करके लोग इनके चरणों में नतमस्तक हो गए। ऐसे महाराज जी कबीरदास जी का सामर्थ्य अद्भुत था। और राम नाम की दिव्यता को, पवित्रता को समझाने के लिए एक बार लीला इन्होंने की थी। चने खा रहे थे और चने चबाते जा रहे थे, राम राम बोलते जा रहे थे। तो एक नए साधु ने धीरे से टोका कि महाराज आप इतने बड़े संत हो करके ऐसा कर रहे हैं, झूठे मुंह से राम राम जप रहे हैं। तो झट इन्होंने कुल्ला करके मुख को शुद्ध किया। फिर एक बार मुख में जल भर करके उस आदमी की तरफ थोड़ी दूरी पर कुल्ला किया और वो थोड़ा नाराज होने लगा कि मेरी तरफ छींटा आ जाएगा। तो उन्होंने कहा कबीरदास जी ने कि भैया मैंने तो मुंह धो लिया था, आचमन कर लिया था, मेरा मुंह तो बिल्कुल शुद्ध था। तो उसने कहा इससे क्या हुआ, मुख में पहुंचने पर तो हर वस्तु झूठी हो जाती है। तो बहुत प्यार से कबीरदास जी ने समझाया कि भैया मुख तो सदा झूठा ही रहता है, जल से हजार बार कुल्ला करने पर भी उसकी शुद्धि संभव नहीं है। उसकी आत्यंतिक शुद्धि तो राम नाम के लेने से ही होती है। इसलिए तुम ये मत सोचो कि हम खा रहे थे चना और फिर क्यों राम नाम बोल रहे थे। अरे वो तो चना खाने से क्या, हमेशा कुछ न खाओ तब भी मुंह अशुद्ध ही रहता है, बस केवल प्रभु के नाम से ही शुद्ध होता है। ऐसे उपदेश कर दिया करते थे जहाँ देखते थे आवश्यक हो। ऐसे एक बार बलख बुखारा के बादशाह का प्यारा बेटा मर गया था, तो उसने लाश को तेल में रखकर अपने मंत्री को भारत भेजा कि किसी सिद्ध संत को लाओ जो इन्हें जीवित कर दे। मंत्री ने आकर पता लगाया तो उस समय सिद्ध तो बहुत से थे, वो भक्ति का ही युग था, परंतु कोई भी बलख बुखारा जाने को नहीं प्रस्तुत हुआ। और फिर जब कबीरदास जी से प्रार्थना किया तो वे तैयार हो गए और वहाँ पहुँचने पर उनका बड़ा स्वागत सत्कार हुआ। फिर वे मृतक बालक के पास आकर बोले, उठ, बादशाह के हुक्म से उठ जा। परंतु महाराज वो तो नहीं उठा बालक। तब फिर कबीरदास जी ने कहा, उठ खुदा के हुक्म से। फिर भी नहीं उठा।
तो महाराज उसको अपने चरणों का स्पर्श करा के कहा, उठ मेरे हुक्म से। महाराज ये कहते ही वो उठकर बैठ गया। तो लोग चकित हो गए कि बादशाह के हुक्म से नहीं उठा, खुदा के हुक्म से भी नहीं उठा, किंतु इन संत के हुक्म से उठ गया। चमत्कार देख करके राजसभा संपूर्ण जो थी वो और प्रजा भी सबने उपदेश स्वीकार किया महाराज जी का, और सभी भगवान की भक्ति में लगे। ऐसी लीला किया करते थे जिससे सबका कल्याण हो। एक दिन सायंकाल के समय कबीरदास जी जो संतों की जमात उनके यहाँ आई थी वहाँ बैठे थे, तो संयोग से उस दिन उनके पास कुछ भी नहीं था। तो कौतुक सूझा, कमाल से बोले, बेटा चलो कहीं से कुछ चोरी करके लाए। महाराज बड़ी विचित्र विचित्र लीलाएं करते थे। जा करके किसी भक्त के यहाँ से ही लिया होगा, अभक्त के यहाँ तो क्यों जाएंगे। और बहुत विचित्र लीला है, वो बताने में भी थोड़ा संकोच लगता है, जल्दी से विश्वास नहीं होगा, इसलिए संकोच लगता है भक्तों। किंतु सिद्ध पुरुष की लीला जो होती है वो भगवान जैसे लीला करें तो भगवान की लीला समझ में नहीं आती ना, ऐसे होती लीला जो सामान्यतः कोई कर नहीं सकता है। तो जहाँ गए थे वो चोरी जैसे लीला किया थे कबीरदास जी और कमाल दोनों ने। कमाल निकल रहे थे, उसी बीच जाग करके जो घर था ना उसने पहचाना नहीं कमाल जी को, जिसका घर था। तो ऐसा वर्णन है कि अब आप बहुत ऊंची श्रद्धा रखेंगे तभी समझ में आएगी बात, नहीं तो अपराध हो जाएगा। कि क्या उपदेश देने के लिए कबीरदास जी ने कमाल का सिर अलग कर दिया और घर आए, सब राशन लेकर के भोजन बनाया, भोग लगा, प्रसाद किया, प्रसाद सब लोगों ने पाया। तो संत लोग जब विदा हुए, कबीरदास जी पहुंचाने चले, तो रास्ते में कमाल का मृतक शरीर दिखलाई पड़ा। और मृतक शरीर होने पर भी कमाल ने हाथ जोड़ लिए संतों को। तो बड़ा आश्चर्य हुआ कि ये तो मृतक शरीर फिर हाथ कैसे जोड़ रहा है।
तो संतों ने कहा कि महाराज, ये ऐसा कौन व्यक्ति है कि जो शरीर छूटने के बाद भी संतों को प्रणाम कर रहा। बड़ा हट किया लोगों ने कि आप तो सब जानते होंगे, आप बता दीजिए। तब कबीरदास जी ने कहा कि ये कमाल है, अर्थात मेरा शिष्य है। ये संतों ने कहा कि ये कमाल है तो तो ये नहीं मर सकते, क्योंकि अमर हैं तो। तो कबीरदास जी ने कहा कि संतों की कृपा होगी तो ये बैठ जाएंगे। और चोरी का दंड इनको मिला था, लेकिन इन्होंने संतों की सेवा में अपने जीवन को अर्पित किया, इसलिए आप लोगों के आशीर्वाद से फिर जीवित हो जा रहे हैं। तो चोरी के दंड स्वरूप उनका प्राण त्याग हुआ और फिर संतों की सेवा में लगे थे, इसलिए संतों के आशीर्वाद से जीवित हो गए थे। ये लीला बहुत अटपटी है भक्तों, ने समझ में जल्दी नहीं आ सकती, लेकिन कबीरदास जी के लिए सब कुछ संभव था। कबीरदास जी कभी-कभी समाधिस्थ होकर के योग क्रिया द्वारा अपने शरीर को छोड़कर तीर्थ भ्रमण एवं संत दर्शन करने चले जाया करते थे, क्योंकि वो तो बहुत ही ऊंचे सिद्ध पुरुष थे। तो शरीर के चारों ओर रक्षा रेखा खींच देते थे कि जिससे उस शरीर पर जब वो छोड़कर जाएं तो कोई अधिकार न कर सके और उसमें कोई आकर प्रविष्ट हो जाएगा तो गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए रक्षा की रेखा खींच कर जाते थे। बाद में जब घूम करके लौट कर आते थे कबीरदास जी तो फिर शरीर में प्रवेश कर जाते थे। संयोग की बात कि एक बार रक्षा रेखा खींचे बिना ही शरीर को छोड़कर चले गए और मौका पाकर एक भूत उनके शरीर में प्रविष्ट हो गया। उसने कई शिष्य बनाए उनके आने के पहले और उल्टे सीधे उपदेश दे करके निषेध कर दिया कि भगवान सगुण साकार होते ही नहीं है। और जब कबीरदास जी आए तो भूत चला गया था शरीर छोड़कर। तो वैष्णवता से भिन्न शिष्यों के आचरण को देखकर, जो कि उस भूत के प्रवेश होने पर शिष्य बनाए गए थे, तो वो वैष्णवता से भिन्न थे, वो उस भगवान के सगुण साकार रूप को मानते ही नहीं थे। तो उनको देख करके पूछा कबीरदास जी ने कि ऐसा उपदेश किसने दिया? बोले कि आप ही ने तो दिया है। तब ध्यान लगाकर कबीरदास जी ने देखा कि जब मैं शरीर छोड़कर चला गया था तो एक भूत प्रवेश कर गया था जो इनको उल्टी सीधी बात ऐसे बता दिया। और फिर महाराज कबीरदास जी ने समझाया कि ये मैं उपदेश नहीं किया था, किसी ने मौका देख करके गलत उपदेश किया है मेरे शरीर के माध्यम से। तो कुछ तो ऐसे थे जो मान लिए उस बात को और कुछ माने ही नहीं। इस तरह से कुछ ऐसे हो गए जो अपने को कहने लगे कि हम तो कबीरपंथी हैं और वो भगवान के सगुण साकार रूप को ही नहीं मानते। तो वो ऐसी विचित्र लीलाएं उनके जीवन की हैं, इसको समझने के लिए बड़ी ऊंची श्रद्धा चाहिए भक्तों। और भक्तों, एक कथा मिलती है कि दक्षिण भारत के दो दक्षिणी ब्राह्मण थे, तत्वाजी और जीवाजी। ये भाई भाई थे। तो ये नित्य साधु सेवा करते थे। संतों के चरणामृत को ले करके एक सूखे लकड़ी के ठूंठ पर डालते थे। इनकी प्रतिज्ञा थी कि जिस संत के चरणोदक से सूखा ठूंठ हरा हो जाएगा उसी के शिष्य हम बनेंगे। और संयोग से इनके यहाँ श्री कबीर दास जी महाराज पहुँच गए। भगवान की इच्छा होगी, नहीं तो क्यों पहुँचते। और जब कबीर दास जी का चरणोदक लेकर के उस ठूंठ पर, सूखे लकड़ी पर जो वृक्ष सूखा हुआ था उस पर डाला, तो उनकी लालसा पूर्ण हो गई, आशा पूर्ण हो गई, अर्थात हरा हो गया वृक्ष वो। और हट करके वे शिष्य बने, चरणों में पड़े रहे जब तक शिष्य नहीं बनाएंगे हम आपके चरण ही नहीं छोड़ेंगे। तो गांव के ब्राह्मणों में कानाफूसी हुई कि ये तो जुलाहे के चेला बन गए। महाराज, कई लोग ना समझे ऐसी करते हैं कि संत की जाति को देखते रहते हैं। संत की जाति नहीं देखनी चाहिए। अरे उसको संत देखो, उनको संत देखो, उनकी जाति क्यों बोलते हो आप? लेकिन ना समझ लोग कहने लगे ये तो जुलाहे के चेला बन गए, ऐसे ब्राह्मण कई थे। और पंचायत करके उन दोनों शिष्यों का जाति पात से बहिष्कार कर दिया जिन्होंने दीक्षा ली थी। तो इनको इसकी चिंता नहीं हुई, जात से निकाल दिया तब भी कोई बात नहीं, हम तो महाराज श्री कबीर दास जी के शिष्य बन गए, ये खुशी थी, जात से निकाल दिया तो कोई बात नहीं। किंतु भक्तों, ये लोग गृहस्थ थे, इनके गृहस्थाश्रम के जीवन में परेशानी आई। वो परेशानी ये आई कि जब इनकी बेटी का विवाह करने का समय आया तो लोग इनको जाति से बहिष्कृत मानने के कारण शादी करने को नहीं तैयार हुए। वो जमाना ऐसा था।
इस प्रकार का ध्यान बहुत लोग रखते थे कि ये बहिष्कृत है तो फिर इसकी लड़की की शादी हम नहीं करेंगे। तब ये चिंतित होकर काशी आए और सब बात गुरुदेव भगवान कबीर को बताया। और कबीरदास जी ने कहा, तुम अच्युत गोत्रीय हो, उन अवैष्णवों को बेटी कदाप नहीं देना। महाराज, एक बात जो कबीरदास जी ने कही ना, वो उसके लिए मैं बार बार कहूँगा कि श्रद्धा अपनी ऐसी रखना कि गुरु आज्ञा सर्वोपरि होती है, नहीं तो आप नहीं मान पाओगे उस बात को। कबीरदास जी ने कहा, तुम उन अवैष्णवों को बेटी मत दो, परस्पर विवाह करो। यदि वो वैष्णव बन जाएं तो ऐसा न करके उन्हें बेटी दे देना। और दोनों भाइयों ने गांव में आकर के गुरुदेव की आज्ञा सुना दी और भाई भाई की संतानों में विवाह होकर के समाज में एक नई प्रथा न चले। अतः लोगों ने इनकी गुरुनिष्ठा से प्रभावित होकर वैष्णवता स्वीकार कर ली और फिर इनके साथ विवाह संबंध हुए। इस प्रकार से कबीरदास जी ने युक्ति ऐसी बनाई कि गांव के लोग कहने लगा, अरे भैया ये दोनों भाई आपस में अपनी अपनी कन्या का विवाह करने को तैयार हो गए हैं, तो गलत हो जाएगा। तो सब लोग वैष्णव हो गए और सब लोग इनकी बेटियों को स्वीकार करने को तैयार हो गए। इस प्रकार कबीरदास जी के प्रताप से वैष्णवता का प्रचार हुआ और व्यर्थ के जो विवाद थे वो समाप्त हो गए। भक्तों, एक पद्मनाभ जी नाम के एक दिग्गज विद्वान थे, वे दिग्विजय करते हुए काशी आए और इनके साथ में बहुत बड़े-बड़े विद्वान भी थे। काशी में शास्त्रार्थ की घोषणा हुई, विद्वानों में खलबली मच गई। पंडितों ने विचारा कि इस समय इनका नक्षत्र बलवान है, अतः इन्हें सिद्धि बल से पराजित करना चाहिए। तो विश्वनाथ भगवान की शरण में गए तो स्वप्नादेश हुआ कि कबीरदास जी से शास्त्रार्थ करा दो, हार जाएगा वो अभिमानी पंडित। तो पंडित समुदाय एकत्रित हो होकर के उस जो पद्मनाभ नाम का दक्षिणी था उसके पास गए और बोले कि विद्वान काशी में तो बहुत हैं, हजारों विद्वान हैं, सबसे शास्त्रार्थ करने में बहुत समय लगेगा। अतः हम लोगों ने अपने में सलाह करके एक अपने गुरु को ही चुन लिया है। यदि वो हार जाएंगे तो हम सभी को हार अपनी स्वीकार करनी होगी, विजय पत्र हम लिख देंगे। परंतु वो फक्कड़ स्वभाव के हैं, वे तुम्हारे पास नहीं आएंगे, आपको ही उनके पास चलना पड़ेगा। तो महाराज श्री पद्मनाभ जी राजी हो गए और शास्त्रार्थ करने के लिए कबीरदास जी के पास गए और इनका स्वागत करके कबीरदास जी ने कहा, पंडित जी मैंने कागज और कलम का स्पर्श तो किया ही नहीं है, मस कागज छुयो नहीं, कलम गयो नहीं हाथ, और पाठशाला का मुंह भी नहीं देखा, परंतु आपको जो भी कुछ पूछना हो सो पूछिए। तो श्री पद्मनाभ जी ने समझ लिया कि ये अत्यंत ही निरभिमानी हैं, अतः बोले, प्रथम आप ही प्रश्न करें महाराज। तो श्री कबीरदास जी ने पूछा, उन्होंने पूछा कि आपने समझ कर पढ़ा है अथवा पढ़ कर समझा है? तो पंडित जी मन में सोचने लग गए कि क्या प्रश्न कर रहे हैं। तो पद्मनाभ जो शास्त्रार्थ महारथी जी आए थे, उनके समझ में नहीं आया कि क्या प्रश्न कर रहे हैं, ये शास्त्र की कोई बात तो है नहीं जो पूछ रहे हैं। तो कबीरदास जी ने संकेत किया कि देखो भाई, प्रहलाद जी और सुखदेव जी ने पहले समझ लिया था, गर्भ में ही समझ लिया था, और उसके बाद जब गर्भ से बाहर आए हैं तब पढ़े हैं। तो पहले समझा था फिर पढ़ा था, और युधिष्ठिर जी ने पढ़ने के बाद समझ लिया। द्रोणाचार्य जी ने पढ़ाया सत्यम वद धर्मम चर, तो सभी शिष्यों ने एक ही दिन में कंठस्थ करके सुना दिया। पर युधिष्ठिर जी महाराज कई दिन तक यही कहते रहे कि अभी मुझे पाठ याद नहीं है, मैं रट लेने को याद हो गया ऐसा नहीं मानता हूँ, आचरण में आ जाए तब मैं मानूंगा कि पाठ याद हो गया। अर्थात मैं सत्य के अलावा और कुछ न बोलूँगा, न सत्य के अलावा दूसरा जीवन मेरा होगा, धर्म से हटकर कुछ मेरा कार्य नहीं होगा, धर्म का आचरण होगा। ऐसा जब मैं पूरा पूरा देख लूँगा तब मैं मानूंगा कि पाठ याद हुआ, तभी मानूंगा कि सत्यम वद और धर्मम चर ये मेरे जीवन में कंठस्थ हुआ।
तो ऐसे ही कबीरदास जी ने कहा कि मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आपने प्रहलाद जी और सुखदेव जी की तरह से पहले गर्भ में समझ लिया और बाहर पढ़ा, या युधिष्ठिर की तरह से पढ़ने के बाद जीवन को अच्छी तरह से समझा लिया और सत्य को धारण कर लिया। तो कबीरदास जी के प्रश्न पर कुछ देर तक विचार किया पद्मनाभ जी ने और बोले कि महाराज, मैंने न तो समझ कर पढ़ा है और न पढ़कर समझा है। हमारा पढ़ना लिखना तो व्यर्थ हो गया महाराज। हम तो केवल अहंकार ही अहंकार बटोरे हैं पढ़कर। जितना ही अधिक पढ़ते गए उतना ही अहंकार अपना बढ़ाते गए और न पढ़कर समझा है न समझकर पढ़ा है। अब कल आकर के विचार विमर्श करूंगा। महाराज सभी लोग चले आए। अब पद्मनाभ जी सायंकाल के समय श्री गंगा तट पर स्नान करके संध्या करने लगे और वहीं एक पीपल का प्राचीन वृक्ष था, उस पर साठ हजार प्रेतों का निवास था। एक डाली खाली थी, तो एक प्रेत आकर उस पर बैठने लगा तो अन्य प्रेतों ने मना किया कि तुम इस पर मत बैठो, ये ऊंची डाल है, श्री भैरव जी की आज्ञा से खाली रखी गई है, इस पर पद्मनाभ जी ब्रह्म पिशाच बनकर बैठेंगे। बताओ, पद्मनाभ जी अपने को बहुत बड़े ज्ञानी समझ रहे थे और वहाँ वो प्रेत बता रहा है कि इस पर मत बैठना, इस पर पद्मनाभ जी ब्रह्म पिशाच बनकर बैठेंगे, क्योंकि इन्होंने बहुतों को दुख दिया है, बहुतों का दिल दुखाया, बहुतों को हराया, पीड़ित किया है। उसने कहा, अन्य प्रेतों ने जो मना किया था उस पर बैठने को, उन्होंने कहा तुम्हें बैठना है तो पहले उनसे पूछ लो, उसके बाद बैठो। तो उस प्रेत ने आकर पूछा कि महाराज, ये आपके लिए डाली जो खाली छोड़ी गई कि आप ब्रह्म पिशाच बनकर बैठने वाले हैं इस पर। मैं बैठने जा रहा था तो मुझे मना किया गया कि ब्रह्म पिशाच बनकर पद्मनाभ जी बैठेंगे इस पर, उन्हीं के लिए खाली है, तो हम उस पर बैठें कि नहीं? तो प्रेत ने जब पूछा आकर तो भयभीत होकर महाराज वो पद्मनाभ जी तो घबरा गए।
और पूछने लगे कि भैया, क्या कोई ऐसा भी उपाय होता है कि ब्रह्म पिशाच न बनना पड़े? तो उसने कहा, महाराज, किसी गुरु का आश्रय लेकर भक्ति का आचरण करो तो अब भी आप ब्रह्म पिशाच बनने से बच सकते हो। ये अनुभव श्री कबीरदास जी की कृपा का फल है। महाराज, हराना, अपमान करना भी हत्या के ही तुल्य होता है। किसी को शास्त्रार्थ में हराओ, उसकी खिल्ली उड़ाओ, उसका अपमान करो, तो आपने उस विद्वान की हत्या मान लो कर दी और इस पाप से प्रेत योनि में मिल जाना निश्चित हो जाता है। इसलिए ये जो शास्त्रार्थ करने वाले लोग होते हैं ना, और जो सबको हराते रहते हैं, उन सब का श्राप, पाप इतना ज़्यादा उनके ऊपर आ जाता है कि वो प्रेत बन जाते हैं। भयभीत तो होकर के दूसरे दिन बड़ी अनुनय विनय करके श्री पद्मनाभ जी कबीरदास जी के शिष्य बन गए। बोले, महाराज, मुझे ब्रह्म पिशाच नहीं बनना है। शास्त्रार्थ की प्रवृत्ति, अहंकार, भक्ति में, भक्ति के प्रवाह में वो सब बह गया। तो शास्त्रार्थ की प्रवृत्ति थी, शास्त्रों के ज्ञान का अहंकार था, वो सब भक्ति माता के प्रवाह में बह गया और कबीरदास जी की कृपा से वो सच्चे भक्त हो गए। तो एक संत की कृपा हो गई तो अहंकार से मुक्ति मिली भक्तों। और तब उन्होंने समझा है कि परम तत्व क्या होता है और जीवन साधु का क्या होता है, हमें कैसे रहना चाहिए। राम नाम ही परम धन है, परम मंत्र है। श्री राम नाम का ही पूजन करना चाहिए और श्री राम नाम सबसे ऊंचा तीर्थ भ्रमण भी उसके सम्मुख कुछ नहीं है। जब तब दूसरा कुछ नहीं इसके सम्मुख। श्री राम नाम साक्षात राम जी हैं। ये सब ज्ञान उनको प्राप्त हुआ पद्मनाभ जी को कबीरदास जी के द्वारा, और तब उनका जीवन पवित्र हो गया। इस प्रकार से एक अहंकारी शास्त्रार्थ महारथी को सच्चा भक्त बना दिया कबीरदास जी ने। आगे चरित्र उनका और आप श्रवण करेंगे। आज भगवान श्री रामानंद जी को और उनके शिष्य कबीरदास जी और अन्य सब संतों को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे। सियावर रामचंद्र की जय, श्री रामानंद भगवान की जय।